आज मने आपको आम का अचायर बनाना बतलाओंगे इसके लिए सबसे पहले तो आम को लेना है और उसे वही पर कटवा लेना है उनित village काट कर देते है कटवा कट लेना के बाद आम को जब घर लाकते हैं तो उसे अच्छी तरह से पाणी से दो लेते दो ले के बाद कटे हुए आम को एक घंटे पानी में डाल कर इस तरह से छोड़ देना है अब इसे एक घंटा जब हो जाए तो इसका जो एक लिक्विड होता है आम में जिसकी वजह से आपने देखा होगा लोग कच्छे आम अगर इसी तरह से भीना पानी में डाले खा लेते हैं तो उनके मुह में दानी निकल जाते हैं, तो वो लिक्विड इसमें पानी में डाल देने से निकल जाता है, जिसको आम तर पर लोग कहते हैं कि आम का लहर है, आम की गडमी, तो वो पानी में डाल देने से निकल जाता है, अब इसे पानी से निकाल कर छान लेंगे और इसे फैला ये बस आम का पानी अच्छी तरह से सुख जाना चाहिए इतने ही देर के लिए इसे खेलाना है पानी से निकाल लेने के बाद आम को इस तरह से फैला देते हैं अगर में दूप आ रहा हो तो थोड़ी दर दूप में छोड़ें यह सुख जाता है एक घंटे में आम आराम से सुख जाता है आम कुब अच्छी तरह से सुख चुका है इसमें जो भी पानी का आंच था वो सब अच्छी तरह से सुख चुका है अब इसे एक बरतन में रखेंगे और इसमें नमक और हल्दी डालेंगे मैं इसमें एक चमच हल्दी और एक चमच नमक डाल रहे हूं मैं इसमें जो भी चीज डाल रहे हूं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे अब इसे अच्छी तरह से मिला लेना है आम में नमक खल्दी को अच्छी तरह से मिक्स करके और अब इसे एक दिन के लिए कपड़े से ढख कर रख देना है इस तरह से ढख कर एक दिन छोड़ देना है अभी इसमें थोड़ा पानी छोड़ चुका है इसे इस तरह से बीच बीच में पूरे दिन उलटते रहना है इसमें थोड़ा सा नमक कल्दी डालने से पानी छोड़ जाता है अब इसे क्या करेंगे कपड़े पर फैला कर तोड़ा सुखाएंगे आम को पानी से निकाल कर और इस तरह से कपड़े पर फैला देना है ताकि इसका जो पानी इसमें लगा हुआ है वो सुख से इस तरह से जितने भी आम का आचार त्यार करना है उसे थोड़ा पेला कर और शुखा लेना है अब जो पानी इसमें बच जाता है आम को निखालने के बाद इसे फेकेंगे नहीं इसमें हम मसाला सानेंगे आम को सूखने छोड़ा है, जब तक आम थोड़ा सा उसका पानी सूख जाता है, तब तक हम मसाला तियार करते हैं इसमें डालने के लिए हमें चाहिए होता है राई, आजवाइन, सौफ, कलॉंजी, मेथी, नमप कॉढ़वदी इसमें और हम एड़ करेंगे धनिया का पॉडर, लाल मर्ची का पॉडर, धनिया का पॉडर घर में अबलेबल होता है, अगर नहीं हो तो साबुत धनिया को भूनते हैं, और उससे पॉडर बनाते हैं, यह मैंने भून कर तयार किया है, और लाल मर्ची का पॉडर यह दोनों हम में मौझूद रखता है तो इसलिए उसको साबूत लेने की जुरूत नहीं है अगर नहीं हो तो साबूत ले करके तब उसका पॉडर बना लेंगे थोरा सा भून कर तब पॉडर बनाएंगे चाहे वो लाल मिर्ची हो चाहे धनिया हो दोनों को थोरा सा भूनेंगे उसके जालते हैं तमिलनाडू वगरम में साउत में लोग तील का तेल इस्तेमाल करते हैं कहीं कहीं लोग ग्राउन टॉयल इस्तेमाल करते हैं तो उसके अनुसार तेल डालते हैं सब सब पहले राई को छोड़कर इन सबी चीजों को थोड़ा गरम करना है कराही को गरम करेंगे उ से थोड़ा सा भून लाने इस तरह से राई को छोड़कर बाकी के चारू चीजों को थोड़ा भून लेना है सभी चीजों को भून कर रख लिया है इसमें राई मिला देंगे और अब इन सब को थंडा होने रख देना है यह जब थंडा हो जाएगा तो इसके पॉडर तियार करेंगे पॉडर बनाने वाला ब्लेट लगा देंगे और सुखे हुए पॉट में इसे डाल देंगे यह ठंडा हो चुका है इसे डाल कर और पीस लेना है अचार का मसाला थोड़ा मोटा ही पीसेंगे एक तम बारिक पॉडर नहीं बनाएंगे थोड़ा इसको मोटा ही पीसना है और अब इसे मिक्स करेंगे यह थोड़ा सा दूसरे तरीके से में अचार बुतलाने जाड़े हैं गड़ाई में तेल को थोड़ा सा गरम करेंगे जो भी तेल खाते हैं जो भी तेल अचार में डालते हैं वो डालना है और उसे थोड़ा सा गरम करना है बस इतना ही कि इससे धुआ आने लगे तेल-गर्ब होचा तो उसमें डालेंगे हींग और स्टोब को बिलकुल बंद कर देंगे स्टोब अब जला हुआ नहीं चाहिए और इसमें डालेंगे रेड चिली पॉडर धनिया पॉडर मैं सभी चीजों की quantity सभी मसाले की quantity description box में डाल दूँगे मसाला को mix करने के लिए स्टोप को चला कर रखने की जुरुत नहीं है स्टोप बंद करके और तब साड़ी मसाले mix करेंगे भूना पीसा हुए साड़ा मसाला इसमें आट करेंगे यह मसाला थोड़ा ठेल के ठंडा होने के बाद भी आड़ कर सकते हैं इसमें मैं आट करूंगी यह बचा हुआ पानी साथी हल्दी नमक इन सब को mix करेंगे अच्छी तरह से अब यहां पर अगर आपने कभी भी भूल से नमक खल्दी में थोड़ी इधर उधर कर दी है तो नमक चक लें और इसमें नमक डाल देना है नमक यहां पर बड़ाबर कर लेना है मसाला में आम खुबच्चे तरह से सूख चुका है जब यह मसाला थोरह ठंडा हो जाया तो इस तरह से आम के उपर इसे बढ़ी गे चुकि इसमें मैं इसका पानी याट किया है इसलिए मैं इसे तोड़ा-सा ध्रूप में सुखाऊंगे इस तरह से मसाला के उपर आम में लपीट कर इस तरह से जब आम का अचार तयार करते हैं तो यह अचार बहुत ही स्वादिश्ट होता है खाने में और सुकते-सुकते यह आधा से ज्यादा पक चुका होता है जहां से भी दूप आ रहा हो इसे रख देंगे सुकने के लिए इस तरह से प्लेट पर अरेंज करते चले जाएंगे और दूप में ले जाकर एक दिन रख देंगे घर में जहां प्रवीधू पाता है इसे इस तरह से रख देता है अगर बाहर रखना हो तो थोड़ा ढख कर रखे अब यह देखे इसे मैंने दो दीन दूप में सुखा दिया है दो दीन सुखाने के बाब जूद भी यह वाला सुखा हुआ नहीं है क्योंकि मैंने इसे ज्यादा तेल डाल करके और तब इसके उपर रखा था तो जो इसमें पानी का आंस था वो सुख चुका है अब यह अचा बिलकुल ही खराब नहीं होने वाला है कितने भी दिन रख अब इसका एक-एक पीस लेंगे और इस तरह से इसमें तेल को गर्म करने की ज़रूरत नहीं है बस इस तरह से तेल में डुबोएंगे और जिस भी बरतन में अचार रखना है रखते चले जाएंगे आम के पीसस को तेल में डुबोएंगे और इसमें रखते चले जाएंगे इसे कुछ नहीं होने वाला आप इसमें तेल डालें नाण डालें कुछ नहीं होने वाला दो-चार दिन में आराम से इसे खाएं वहाती मस्त और मज़ेदार अचार बनकर तयार हो जाता है इस तरह से आम के पीसस को शिसे के बरतन में बढ़कर रखते हैं हमारे यांगाव में इसी तरह से अचार तयार किया जाता है वहाँ तो इतना सीसा का बरतन भी नहीं होता है वहाँ लोग घड़े में रखते हैं घड़ा कोई अच्छी तरह से सुखा कर और उसमें अचार बढ़कर रखतेते हैं कुछ भी नहीं होता खड़ाब नहीं होता इसी तरह से तेल लपेट कर और रखतेते हैं खुब अच्छी तरह से सुखा हुआ है, आम, उसका मसाला, सारी चीज बहुत अच्छे से सूख चुका है, तो इसको अब कुछ भी नहीं होता है, यह देखिए, मैंने जो पहले आम का आचार आप लोगों को बना कर दिखलाया था, इसी तरह से रख्यों, मैं इसमें बहुत ज्यादा तेल नहीं डालती हूँ, बस थोड़ा सा लपेटने के वक्त जो तेल डाला, उसके बाद थोड़ा बहुत आधा कप या एक कप तेल आप इसमें डाल सकते हैं, अगर आपकी मर्जी हो, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है, तेले डालने के, तो इस तरह से बहुत ही स् आम काचा तेयार किया जाता है, आप भी इसे बना कर देखें और अपने कमेंट्स हमारे साथ चरूर सेयर करें, वीडियो पसंद आती है, लाइक करना ना भूले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें, धन्यवाद